Hello everyone, this is Prashant Singh and welcome to AEC Plus powered by Advance Engineering Classes. हम बात कर रहे थे आईसीटी की और आज मैं एक नया टॉपिक लेकर आया हूं आपके सामने। हम साइबर सिक्योरिटी में ही एक टॉपिक के बारे में बात करेंगे जो कहलाती है hacking. hacking वर्ड आपके लिए बहुत सामान्य वर्ड है और एक काफ़ी पहले से आप इसके बारे में सुनते हैं, लगातार अलग अलग मूवीज़ वगैरह में या लगातार अलग अलग इंटरनेट से अगर आप जुड़े हैं तो आप hacking वर्ड या hacker वर्ड से आप थोड़े से फेमिलियर ज़रूर होंगे। तो आज जो मैं बात करूंगा, मैं बात करूंगा इस प्रोसेस की और इसमें किस तरीके की चीज़ें देखने को मिलती हैं, आखिर क्या क्या चीज़ें इसमें होती हैं, आज हम उनके बारे में चर्चा करेंगे। hacking का अगर मैं सीधे तरीके से बात करूं तो hacking का मतलब होता क्या है? hacking का मतलब होता है कि जब कोई व्यक्ति जो अनऑथराइज्ड यूज़र है और वो किसी भी तरीके से आपके सिस्टम को, आपके नेटवर्क को या आपके सिस्टम में रखे हुए डेटा को या तो चुरा लेता है या तो उसको एक्सेस कर लेता है या किसी भी प्रकार से आपकी परमिशन के बिना या जो ऑथराइज्ड यूज़र है उसकी परमिशन के बिना उस डेटा को वो यूज़ करता है, तो हम बोलते हैं कि वहाँ पर hacking हो गई है। डेफिनेशन के बेसिस पर देखिए तो यहाँ क्या बोल रहा है कि जब कोई व्यक्ति किसी उद्देश्य के लिए आपके सिस्टम फंक्शन में नेटवर्क, सर्वर या किसी भी प्रकार से उसको अगर कोई लूप होल मिलता है, कोई कमजोरी मिलती है, तो क्या करेगा, उस सिस्टम में जो लूप होल है, जो कमजोरी है, उसका फायदा उठाएगा और उस सिस्टम को अपने अनुसार क्या कर लेगा, मॉडिफाई कर लेगा। अब मॉडिफाई करने के बाद में या तो वो उसको चुरा भी सकता है या उसको डिस्ट्रॉय भी कर सकता है या फिर उसको बदल भी सकता है। अगर इस प्रकार की प्रोसेस देखने को मिल रही तो वहां पर हम बोल देते हैं कि hacking हो रही है। तो आपको मतलब समझ में आ गया होगा कि hacking बोलते किसको है। तो hacking का मतलब होता है कि अगर कोई भी व्यक्ति या कोई भी इंस्टीट्यूशन या इंडिविजुअल अगर अनऑथराइज्ड है और वो आपके सिस्टम के डेटा को अपने अनुसार क्रैक कर रहा है, अपने अनुसार मॉडिफाई कर रहा है, अपने अनुसार चीज़ों को यूज़ कर रहा है और आपकी परमिशन के बिना कर रहा है, तो वो अनऑथराइज्ड है। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं कि अनऑथराइज्ड यूजर के द्वारा जब एक्सेस हो रहा है तो वहां पर हम बोल देते हैं कि hacking हो रही है, राइट। तो वहां पर वो मॉडिफिकेशन किसी भी प्रकार से हो सकता है, या तो डेटा ही चेंज हो जाएगा या डेटा डिस्ट्रॉय हो जाएगा या किसी भी प्रकार से और चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो ये प्रोसेस जो है ये hacking है और ऐसा करने वाले जो व्यक्ति होते हैं, जो इंडिविजुअल्स होते हैं, वो hacker कहलाते हैं। तो hacker जो है वो ऐसा काम करने वाले व्यक्तियों को, प्रोग्रामर को, मतलब जो प्रोग्रामर है उनको बोला जाता है और उस प्रोसेस को हम hacking बोलते हैं। अब आपके दिमाग में एक क्वेश्चन ये आता है कि सर hacking जो एक प्रोसेस है जो हम लगातार सुनते आ रहे हैं, तो hacking की प्रोसेस जो है वो लीगल होती है या इलीगल होती है, वो एथिकल होती है या फिर वो मैलिशियस हो सकती है? तो हम क्या बोलें कि वो किस प्रकार की होगी, कि hacking करना ठीक है कि hacking करना जो है वो गलत है, तो आप क्या बोलेंगे? तो अगर मैं आपको बात करूं कि hacking जो है वो किस टाइप की होती है, क्या वो सही है या गलत है, तो उसके लिए आपका जवाब जो है वो इस पे मिल जाएगा। और यहाँ पर हम बात कर रहे हैं किसकी, हम टाइप्स ऑफ hacking की बात कर रहे हैं। तो हम टाइप्स ऑफ hacking को देख रहे हैं तो यहाँ पर आप देखिए कि hacking जो है वो मेनली दो प्रकार की हो सकती है। एक जिसको आप बोलते हो ethical hacking राइट। और दूसरा जिसको आप बोलते हो मेलिशियस hacking. अब ethical hacking किसको बोलेंगे? ethical hacking किसको बोलेंगे? ऐसा व्यक्ति या ऐसी hacking जो एथिक्स को ध्यान में रखकर की जाए, राइट। बोले सर एथिक्स, तो ऐसी hacking जो एथिक्स को ध्यान में रखकर, जो वैल्यूज है, जो सोसाइटी के आधार पर सही, जो नियमों के आधार पर सही है, तो अगर आपकी hacking जो है वो नियमों के आधार पर, जो वैल्यूज के आधार पर, तो वहां पर आपकी hacking को बोल दिया जाता है ethical hacking. तो इस प्रकार की जो hacking होती है वो किसी अच्छे काम के लिए ही की जाती है। जैसे मान लीजिए कि बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशन है, अब वो इंस्टीट्यूशन या गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है, अब उसको किसी भी व्यक्ति के जो सिस्टम है उनको हैक करना है या किसी भी प्रकार से उनकी इंफॉर्मेशन चाहिए, तो वहां पर अगर हम बात करें तो अगर आप किसी भी दूसरे व्यक्ति के, किसी भी दूसरी कंपनीज की या कहीं पर भी दूसरे के डेटा को हैक कर रहे हो और आपका ऑब्जेक्टिव जो है वो उसको नुकसान पहुंचाना नहीं है, बल्कि आपके इंस्टीट्यूशन के ऑब्जेक्टिव जो सही हैं उनको फुलफिल करने का है, तो वहां पर हम बोलेंगे कि आपकी जो hacking है वो किस प्रकार की है, वो ethical hacking. जैसे कभी-कभी क्या होता है कि गवर्नमेंट ऑफिसेस में बैठा हुआ एक प्रोग्रामर जो है वो किसी भी दूसरे व्यक्ति या वो दूसरे सिस्टम या किसी भी क्रिमिनल के सिस्टम को क्या कर लेता है, हैक कर लेता है। तो वहां पर जो सिस्टम को हैक किया गया है वहां इसलिए किया गया है ताकि उनको नुकसान ना पहुंचाया जाए, बल्कि इसलिए किया गया है ताकि उनकी इंफॉर्मेशन को हम गवर्नमेंट को बता सकें और गवर्नमेंट जो है वो उन पर एक्शन ले। तो इस प्रकार के ऑब्जेक्टिव के साथ में जब hacking होती है कि आपका ऑब्जेक्टिव जो है वो ओवरऑल एक तरीके से अगर आप देखोगे तो सही है, नियमों के आधार पर है, एथिकल है, तो वहां पर हम बोल देते हैं कि ये ethical hacking है। अब मेलिशियस का मतलब मैंने आपको बता दिया है कि मेलिशियस का मतलब होता है द्वेषपूर्ण। तो जब आप hacking करें किसी द्वेषपूर्ण भावना से, जब आप hacking करते हैं किसी सामने वाले व्यक्ति के सिस्टम पर रखे हुए डेटा को या नेटवर्क को डिस्ट्रॉय करने के लिए, जब आप hacking करते हैं दूसरे व्यक्ति के इंफॉर्मेशन को चुरा कर अपने पर्सनल इंटरेस्ट को फुलफिल करने के लिए, अपने जो पर्सनल ऑब्जेक्टिव है उनको फुलफिल करने के लिए, तो यहाँ पर आपका जो ऑब्जेक्टिव है वो एथिकल नहीं हुआ ना, यहाँ पर आपका ऑब्जेक्टिव जो है वो नियमों के अनुरूप नहीं हुआ है, बल्कि यहाँ पर आपका जो ऑब्जेक्टिव है वह द्वेषपूर्ण भावना से कि भाई हम भले ही इसको नुकसान पहुंचा रहे हैं, हमारा फायदा होना चाहिए, ठीक। तो यहाँ पर चीजें जो हैं वो किस प्रकार की दिखती है कि अगर मान लीजिए कि आप द्वेषपूर्ण भावना से hacking कर रहे हैं, दूसरे के सिस्टम के डेटा को आप चुरा रहे हैं या किसी भी प्रकार से आप उसको हैक कर रहे हैं, तो वहां पर बोल दिया जाता है मेलिशियस hacking. तो आज से आपके दिमाग में ये चीजें क्लियर हो गई होगी कि hacking जो है वो सही है या गलत है। तो अगर आप ये बताएंगे तो आप बोलेंगे कि अगर hacking जो है वो ethical hacking है तो वो सही है, और अगर वो मेलिशियस hacking है तो वो फिर गलत मानी जाती है। बात समझ में आ रही है? अब अगर मैं बात करूं hacking की, तो hacking के बाद मैंने ये बोला कि जो व्यक्ति इस प्रकार की प्रोसेस को एग्जीक्यूट करता है उसको हम बोलते हैं hacker. तो hacker जो होता है वो होते हैं प्रोग्रामर्स, जिनको इस तरीके की प्रोसेस को एग्जीक्यूट करना आता है, नॉलेज होता है।
तो प्रोग्रामर जो हैं, जो इस प्रकार के प्रोग्राम को डेवलप करके या इस किसी भी प्रकार से दूसरे के सिस्टम के डेटा को एक्सेस करते हैं या उनको डिलीट करते हैं या अपने आधार पर काम करते हैं, उन व्यक्तियों को हम बोल देते हैं hacker. तो ये hacker आखिर किस प्रकार के होते हैं, तो यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के hacker जो हैं वो देखने को मिल जाएंगे। जैसे सबसे पहले आता है व्हाइट हैट hacker. नाम से ही बहुत सारे hacker तो आपको नाम से आइडिया लग जाएगा, अच्छा इसमें इस प्रकार की चीजें हैं, इसमें इस प्रकार की चीजें हैं। तो यहाँ पर आपको नाम से ही आइडिया लग जाएगा कि व्हाइट हैट hacker है, ब्लैक हैट hacker. हम कलर से ही चीजों को डिसाइड कर लेते हैं। भारत में एक बहुत आ, मतलब लोगों में आप बोलिए तो चीजें जो हैं वो कलर के आधार पर भी विभाजित हो गई हैं। ब्लैक कलर को हम जनरली बोलते हैं कि अच्छा ये तो भाई क्रिमिनल साइड का ही है। व्हाइट कलर को हम बोलते हैं कि हाँ ये बढ़िया व्यक्ति है, ये सही है। तो हमने कलर के आधार पर भी चीजों को कर लिया है, राइट। कलर के आधार पर ही हमने कलर को भी रिलीजन के बेसिस पर डिवाइड कर दिया। तो ये विडंबना है देश की, बात समझ में आ रही है। तो यहाँ पर अगर आप देखिए, अगर हम वापस से उन्हीं चीजों की बात करें तो किस प्रकार की चीजें, एक होता है व्हाइट हैट hacker, नाम से आइडिया, कलर से आइडिया लग रहा होगा। एक होता है ब्लैक हैट hacker, बात करेंगे, ग्रे हैट hacker, ये भी बात करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। रेड हैट hacker ये क्या होते हैं, इनके बारे में भी हम बात करेंगे। ब्लू हैट hacker, बोले सर सारे कलर हो गए क्या, ये सारे कलर के hacker जो है वो देखने को मिलेंगे। तो आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के hacker जो है वो देखने को मिलेंगे, ठीक। इसके बाद में अगर आप बात करें तो स्क्रिप्ट किडीज आपको मिलेगा। उसके बाद आप बात करिए तो इलीट hacker आपको मिलेंगे, राइट। उसके बाद अगर आप बात करो तो नियोफाइट मिलेगा। उसके बाद अगर बात करो तो हैक्टिविस्ट मिलेंगे। तो इस तरीके के अलग अलग hacker जो हैं वो आपको देखने को मिलेंगे और आपको उनके बारे में पता चलेगा कि किस प्रकार की hacking कहाँ पर कौन सा hacker करता है और अगर इस प्रकार की hacking हो रही है तो उसको आखिर बोलते क्या। तो ये आप एक चीज इसमें याद रखिएगा। अब यहाँ पर देखिए कि किस तरीके की चीज है। सबसे पहले आता है व्हाइट हैट hacker, राइट। अब व्हाइट हैट hacker क्या है, देखिए यहाँ पर एक व्यक्ति है वो hacking करने का प्रयास कर रहा है। अब क्योंकि यहाँ पर अच्छा hacking कोई भी करें सामान्य तौर पर वो अपने आप को सामने रिवील नहीं करता है, अपने आप को खुलकर पेश नहीं करता कि हाँ हमने hacking की है, राइट। तो यहाँ पर जनरली अगर आप देखेंगे तो एक इमेज जो है बनती है कि हाँ भाई एक hacker है जो हैट पहनकर जिससे उसका चेहरा जो है वो ढका रहता है, लेकिन यहाँ पर उसका हैट का कलर जो है वो कैसा है, वो व्हाइट। तो यहाँ पर उसके आधार पर ये नाम जो है वो डिसाइड कर दिए गए, बोले कि हाँ अच्छा काम करने वाला जो व्यक्ति होगा वो व्हाइट हैट पहनेगा। तो इस तरीके की चीजें जो है वो इसमें देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पर एक व्यक्ति है जो लगा हुआ है अपने काम पे अलग अलग प्रकार से और दूसरे के डेटा को किसी भी तरीके से क्या कर सके, हैक कर सके। लेकिन यहाँ पर जो hacking हो रही है वो किस आधार पर हो रही है, यहाँ पर जो hacking हो रही है वो या तो आप मान लीजिए कि किसी कंपनी के जो एप्लीकेशन बनी है, किसी कंपनी के जो प्रोग्राम बने हैं, उन प्रोग्राम को, उन सॉफ्टवेयर में कुछ कमियों को ढूंढकर उस कंपनी को बता दे रहा हूं।
तो या फिर ये, या फिर गवर्नमेंट के एंटिटीज या गवर्नमेंट एजेंसीज के लिए आप काम कर रहे हो, तो यहाँ पर इस प्रकार। तो एथिकल वैल्यूज को ध्यान में रखकर अगर कोई पर्सन, कोई प्रोग्रामर किसी दूसरे पर्सन या इंस्टीट्यूशन के प्रोग्राम को या सिस्टम को हैक करता है तो वहां पर बोला जाता है कि ये एथिकल है। और एथिकल में कौन सा टाइप, तो यहाँ पर बोल दिया जाता है कि ये व्हाइट हैट hacker है। बात समझ में आ रही है? ये व्हाइट हैट hacker के बारे में याद रखिए कि सर्टिफाइड hacker होते हैं, रजिस्टर्ड हैं भाई, सर्टिफाइड हैं कि हाँ तुम hacker हो, यहाँ पर इस तरीके की चीजें। सर्टिफाइड hacker को ही हम क्या बोलते हैं, व्हाइट हैट hacker बोलते हैं। ये अपना काम जो है वो कैसे लेते हैं, परमिशन लेकर करते हैं। मतलब पहले पूछ लिए कि सब आपके सिस्टम को हमको हैक करना है या किसी व्यक्ति के सिस्टम को हैक करना है, तो जो ऑथराइजेशन है उस ऑथराइजेशन से परमिशन ले लेते हैं कि भाई हम ऐसा करने वाले हैं, इसमें बाकी जो चीज़ें होंगी वो आपकी जिम्मेदारी, आपने हमको परमिशन दी है तो हम इस तरीके की चीज़ें करेंगे। तो कानूनी दायरे में रहकर इस प्रकार के काम जो है वो करे जाते हैं। बात समझ में आ रही है? इनका उद्देश्य किसी भी प्रकार से किसी को नुकसान पहुंचाना नहीं होता है कि मान लीजिए कि डेटा जो है वो मिल गया है, अब आप उस डेटा से सामने वाले व्यक्ति को ब्लैकमेल करना चालू कर दो। तो यहाँ पर व्हाइट हैट hacker में आपको इस प्रकार की चीजें देखने को नहीं मिलेंगी। सर्टिफाइड होंगे, व्हाइट हैट कहलाएंगे, परमिशन लेकर hacking करते हैं और कानून के दायरे में रहकर hacking करते हैं। तो ये चीज आपको समझ में आ जाएगी। सिस्टम में कमियां या बग का पता करते हैं, ठीक है, और उन्हें दूर करते हैं कि अगर मान लीजिए कि किसी कंपनी या किसी भी इंस्टीट्यूशन के लिए आप कोई प्रोग्राम में हैक कर रहे हो तो वहां पर चीज़ें किस प्रकार से दिख रही हैं कि वहां पर पता चला कि अच्छा आप ये चीज़ें बता दिए और बताने के बाद में वो जो कमी है उसके लिए हम क्या बोल देते हैं कि भाई ये hacking हुई है और इसमें ये कमी है, तो ये व्यक्ति तो बढ़िया था, इसने हमको जानकारी दे दी, लेकिन अगर कोई दूसरा व्यक्ति अगर इस प्रकार की चीज़ें करता तो समस्या होती। इसलिए कभी कभी ऐसा होता है कि कंपनीज क्या करती हैं, जो कंपनी होती हैं, कंपनी हायर करती हैं किसको, कुछ hacker को, ठीक है। और hacker कैसे, hacker ऐसे जो एथिकल हो, जो वाइट हैट हो। अब वहां पर चीजें किस प्रकार की, इनको ये बोला जाता है कि देखो ऐसा है, हमने एक प्रोग्राम, हमने एक सॉफ्टवेयर जो है वो डेवलप किया है, तो इस सॉफ्टवेयर में आप क्या करो, इसको हैक करने की कोशिश करो। इसको आप हैक करो तो यहाँ पर इस सॉफ्टवेयर में कहीं पर भी, जहां पर भी आपको जो कमी मिले, जिस कमी का यूज करके फ्यूचर में कोई भी दूसरा व्यक्ति, कोई भी दूसरा प्रोग्रामर या hacker इस डेटाबेस को हैक कर सकता है, इस साइट को हैक कर सकता है, तो उस कमी को हमको बताओ ताकि हम उस कमी को दूर कर सकें, या आप ही उस कमी को दूर करो। तो इस प्रकार से क्या हो रहा है कि परमिशन भी मिल गई किसके द्वारा, जो ऑथराइजेशन है, है ना, जो ऑर्गेनाइजेशन है उस ऑर्गेनाइजेशन को अथॉरिटी है कि वो इस तरीके की चीजें कर सकता है कि अपने ही ऑर्गेनाइजेशन में के द्वारा डेवलप किए गए प्रोडक्ट में वो बोल रहा है कि आप इसको हैक करिए और हैक करके इसके लूप होल को ढूंढकर हमको बताइए, और इसके बदले वो क्या करेगी, इसके बदले फिर वो उसको पे ऑफ करेगी, राइट। तो यहाँ पर इस तरीके की hacking जो हुई है वो किस लिए हुई है या किस ऑब्जेक्टिव के साथ में हुई है, तो वो एथिकल वैल्यूज, नियमों को ध्यान में रखकर लूप होल या बग को ढूंढा गया और उस बग में जो भी दिक्कत थी, बग, जो भी बग था उसको दूर किया गया। और कंपनी ऐसा क्यों कर रही है, ऐसा इसलिए कर रही है ताकि फ्यूचर में जो मेलिशियस hacking की कंडीशन देखने को मिलती है उस प्रकार की कंडीशन या उस प्रकार के hacker हमारी साइट को हैक ना कर पाए। तो उसके लिए आपने क्या किया, पहले ही इसको टेस्टिंग मोड पर इस तरीके की चीज़ें कर ली। तो इस प्रकार के जो hacker होंगे वो क्या होंगे, वो व्हाइट हैट hacker होंगे। आइडिया लग गया होगा कि व्हाइट हैट hacker मतलब कि काम जो है वो बढ़िया होगा, hacking करेंगे, लेकिन इनका ऑब्जेक्टिव जो है वो क्या होगा, वो एथिकल होगा, राइट। यहाँ पर नियम को दाव पे रखकर या नियम के विपरीत जाकर ये काम नहीं करेंगे, लॉ के हिसाब से ही चीजें जो हैं वो देखने को मिलेंगी। इसके बाद आता है black hat hacker. Black hat hacker जो है जनरली अपोजिट होता है किसके, व्हाइट हैट के। अब अगर व्हाइट जो है वो इधर चल रहा है तो ये ब्लैक जो है, बात समझ में आ रही है। तो यहाँ पर चीजें कैसी हैं, ये दिन और रात की कंडीशन है, ठीक। तो यहाँ पर स्थिति यह है कि इसका काम जो है वो दूसरे डायरेक्शन का है, इसका काम जो है वो दूसरे डायरेक्शन का है। प्रोसेस दोनों की सेम है। प्रोसेस क्या है, hacking करना, लेकिन hacking में ये तो नियमों को ध्यान में रखकर ये एथिकली hacking कर रहा है, लेकिन ये भाई इसका तो ऑब्जेक्टिव ही मेलिशियस है, तो फिर तो समस्या है ना। तो इस मेलिशियस प्रोग्राम को ध्यान में रखकर इसके द्वारा hacking हो रही है। तो इस मेलिशियस ऑब्जेक्टिव के साथ में अगर hacking होती तो ब्लैक ब्लैक हैट hacker है। बोले सर करता क्या है, किस तरीके से hacking देखने को मिलती है? तो यहाँ पर आप देखोगे तो ये ऐसे hacker होते हैं जो बिना किसी अनुमति के आपके सिस्टम या अन्य व्यक्तियों के सिस्टम में कमियां ढूंढकर उनका गलत इस्तेमाल करते हैं। व्हाइट हैट hacker क्या कर रहा था, परमिट किया जा रहा था कि भाई आपको hacking करना है। यहाँ पर चीजें किस प्रकार से हैं, आप परमिट करो नहीं करो हमको मतलब नहीं है, हम क्या कर रहे हैं, हम आपके सिस्टम को हैक कर रहे हैं। अब वहां पे हमको लूप होल मिल गया, कमी मिल गई, अब उस कमी का हम यूज करेंगे और उस कमी के आधार पर हम क्या करेंगे, उसको हैक करेंगे और उस डेटा का यूज अपने ऑब्जेक्टिव को फुलफिल करने के लिए करेंगे। हम ब्लैकमेल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर चीजें किस प्रकार से दिख रही हैं कि गलत इस्तेमाल करते हैं। ये है ये hacker जो होते हैं वो सर्टिफाइड भी होते हैं और नहीं भी होते हैं। हो सकता है कि सर्टिफाइड हो या फिर नहीं हो, इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि एक कंडीशन बनती है ग्रे हैट hacker की, तो वहां पर आपको इस तरीके की चीजें देखने को मिलेंगी। और ये पूरा कार्य सिर्फ अपने फायदे के लिए ही करते हैं, कोई मतलब नहीं है सामने वाले को इस चीज से नुकसान हो रहा है, क्या हो रहा है, नियम सही है नहीं है, उनसे कोई लेना देना नहीं है। hacking करेंगे सिर्फ और सिर्फ किसके लिए, उनका इंडिविजुअल इंटरेस्ट, उनका जो ऑब्जेक्टिव है वो फुलफिल हो जाए, उनको जो फायदा चाहिए वो फायदा मिल जाए, आपकी इंफॉर्मेशन को हैक कर लेंगे और फायदा लेकर और फिर चीज़ों को आगे बढ़ाएंगे। और दूसरों का डेटा चुराकर उनको ब्लैकमेल भी कर सकते हैं और अपना जो नॉलेज है, मतलब hacking करना भी तो एक ऐसा थोड़ी है कि कोई भी व्यक्ति आया कीबोर्ड में टाइप किया, बोले कि हाँ hacking हो गई है। hacking करना भी तो एक नॉलेज वाला काम है ना, तो वो नॉलेज जो है उस नॉलेज का आप गलत फ़ायदा उठा रहे हो, तो ये वैसी स्थिति है। तो दोनों अपोजिट कंडीशन है, वाइट जो है वो एथिकल होता है और ब्लैक जो है वो मेलिशियस होता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहाँ पर बोल रहा है कि जो ब्लैक हैट hacker होंगे वो क्या करेंगे, वही सेम जो चीज़ें मैं आपको बता रहा था कि इनका ऑब्जेक्टिव जो है वो लूप होल को ढूंढना है, कमी को ढूंढना है, और उन लूप होल को ढूंढकर, उन कमियों को ढूंढकर फिर क्या करते हैं, फिर चीज़ों को अपने आधार पर, अपने बेनिफिट के आधार पर वो क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। उन डेटा को वहाँ से चुरा कर अलग अलग प्रकार से चीज़ों को करके और डेटा अपने आधार पर इस्तेमाल किए जाते हैं। तो ये ब्लैक हैट hacker है। नेक्स्ट अगर मैं इसमें बात करता हूँ तो अगला आता है ग्रे हैट। ग्रे जो होता है कलर के बेसिस पे अगर मैं बात करूं तो ये कॉम्बिनेशन है किसका, ये कॉम्बिनेशन है व्हाइट और ब्लैक का। तो यहाँ पर जब आप देखते हो तो चीजें किस प्रकार से दिखती है कि जहां पर आपको व्हाइट भी दिखे, जहां पर आपको ग्रे भी दिखे, दोनों को जब मिला देते हो तो वहां से एक नया कलर निकलता है जिसको आप ग्रे बोलते हो। अब यहाँ पर जो ग्रे वर्ड है वो कैसे, बोले कि सर इसमें ना जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो व्हाइट वाली भी हैं और इसमें जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो ब्लैक वाली भी हैं। अगर यहाँ पर जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो व्हाइट भी है ब्लैक भी है तो चीजें जो है वो किस प्रकार से चलेंगी कि कभी ये व्हाइट के बेसिस पे हो काम करता है, कभी ये ब्लैक के बेसिस पे। तो इसके जैसे बोलते हैं ना, हर इंसान के अंदर भगवान भी है और राक्षस भी हैं या गलत इंसान भी है, तो चीज़ें जो है वो किस तरीके से कभी जो है वो राम बन जाए और कभी जो है वो रावण बन जाए, तो स्थिति जो है वो इस प्रकार से देखने। तो ग्रे हैट hacker जो है वो उसी प्रकार के स्प्लिट पर्सनालिटी हो सकती है, फिक्स नहीं बोल सकते हो कि ये सही ही है, फिक्स नहीं बोल सकते कि ये एथिकल है, और ये भी नहीं बोल सकते कि नहीं ये ब्लैक हैट hacker की कंडीशन ही है। तो यहाँ पर चीजें किस प्रकार से दिखती है कि they hacker have the qualities of both type of hackers. Both type of hackers मतलब कि व्हाइट एंड ब्लैक, राइट। तो यहाँ पर व्हाइट की भी कैरेक्टरिस्टिक्स, व्हाइट की भी जो क्वालिटी है वो भी इनमें होती है और ब्लैक की जो क्वालिटी होती है वो भी इनमें होती है। That's why they have been given the name of the grey hat hacker. यही रीजन है कि इनको हम क्या बोल देते हैं, हम व्हाइट और ब्लैक के कॉम्बिनेशन के कारण इनको हम ग्रे हैट hacker बोलते हैं। These hacker find out the loophole present in the system and also remove them, hence they are also called white hat. अब देखिए, जैसे मान लीजिए कि एक सिस्टम को इन्होंने हैक किया, सिस्टम को हैक करने के बाद उसमें इनको क्या मिल गया, कुछ कमियां मिल गई, कुछ इनको लूप होल मिल गया। तो अब लूप होल मिला है तो वो क्या करें, वो उस लूप होल को दूर करें, और अगर वो इस प्रकार से चीज़ें कर रहे हैं तो हम उनको व्हाइट हैट की कैटेगरी में रख देंगे। और अगर उन्हीं लूप होल का यूज़ जो है वो क्या करें, डेटा को चुरा कर अपने आधार पर अपने इंडिविजुअल इंटरेस्ट को फुलफिल करने के लिए करें, तो वहीं पर ये क्या कहलाएंगे, ये कहलाएंगे ब्लैक हैट hacker. तो जब लूप होल को ढूंढकर जब लूप होल को ढूंढकर, जब कमियों को ढूंढकर और फिर आप उन कमियों को ख़त्म करते हैं या जिस इंस्टीट्यूशन का है, जिस ऑर्गेनाइजेशन का उनको बताते हैं, तो आपकी जो क्वालिटी दिख रही है वो वाइट हैट वाली दिख रही है। लेकिन जब उन्हीं कमियों को बेसिस पर, जो उन्हीं कमियों के आधार पर आप चीज़ों को खुद हैक करते हो अपने इंडिविजुअल इंटरेस्ट के बेसिस पर, तो वहाँ पर हम उसको ब्लैक हैट बोल देते हैं, राइट। तो ये इसलिए इसको क्या बोल देते हैं, कॉम्बिनेशन दिखता है कि भाई दोनों क्वालिटी हैं, राम भी है रावण भी है, तो स्थिति जो है वो इस प्रकार की, इसलिए इसको बोल दिया ग्रे हैट hacker, राइट। तो तीनों आपको समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो रेड हैट hacker की बात आती है। अब देखिए किसको बोलते हैं, तो ये तो खैर मतलब आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि अच्छा ऐसा भी हो सकता है क्या। रेड हैट hacker उन hacker को बोला जाता है जो मेनली गवर्नमेंट एजेंसीज के सीक्रेट इंफॉर्मेशन और उन सभी चीजों को जो सेंसिटिव इंफॉर्मेशन से रिलेटेड होती हैं उनसे संबंधित होते हैं, उनके डेटा को हैक करते हैं, वहां पर हम बोलते हैं रेड हैट। रेड तो साइन ही होता है खतरे का। तो आप क्या कर रहे हो, आप ऐसे छोटे मोटे ना ना, यहाँ पर चीजें जो है वो किस प्रकार से, यहाँ गवर्नमेंट के ही और ऐसे डेटा को आप चुराने की कोशिश कर रहे हो, ऐसे डेटा से रिलेटेड हो जो गवर्नमेंट एजेंसीज जो हैं, जो सीक्रेट इंफॉर्मेशन है, ठीक, और सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है, तो जैसी सभी सीक्रेट या सेंसिटिव इंफॉर्मेशन जो नॉर्मल लोगों के पास में नहीं होनी चाहिए, जो गवर्नमेंट तक सीमित होनी चाहिए, वैसी इंफॉर्मेशन को आप हैक करते हो, राइट। कभी कभी हमने ये देखा है कि आपने सुना होगा रॉ सुना होगा, आईएसआई आई सुना होगा, तो इस तरीके की अलग अलग एजेंसीज अलग अलग कंट्रीज पे काम करती हैं। तो हमने ये सुना कि यार जो रॉ की जो साइट है, रॉ का जो डेटा है उसको क्या कर लिया गया, हैक कर लिया गया। आईएसआई का जो डेटा है उसको क्या कर लिया गया, हैक कर लिया गया। तो यहाँ पर चीज़ें जो हैं वो किस प्रकार से कि इनके जितने भी एजेंट होंगे, इनके जितने भी एजेंट होंगे, इनके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन जो है वो किसको मिल गई, वो hacker को मिल गई। अब ये इतना खतरनाक है ना कि इन एजेंट की जान को भी खतरा हो सकता है। तो अलग अलग कंट्रीज की अलग अलग गवर्नमेंट पे, गवर्नमेंट एजेंसीज जो भी हैं, उनकी सीक्रेट और सेंसिटिव इंफॉर्मेशन से ताल्लुक रखने वाले जितने भी hacker होते हैं उनको हम रेड हैट hacker बोलते हैं। तो आप ये याद रखिएगा, काफ़ी खतरनाक जो है वो देखने को मिलेंगे। इसके बाद आता है ब्लू हैट hacker. देखिए कलर के आधार पर आपको व्हाइट समझ में आ गया, भाई ये बढ़िया आदमी है, एथिकल है, आपको ब्लैक समझ में आ गया, मेलिशियस है, आपको ग्रे समझ में आ गया, तो आप क्या बोलेंगे, आपको ग्रे समझ में आ गया तो आप बोल रहे हो कि सर आ, समझ में नहीं आ रहा कि एथिकल है कि मेलिशियस है, मतलब वो क्वालिटी पे डिपेंड करता है, राइट। उसके बाद अगर हम बात करें तो वहाँ पर ग्रे के बाद में आपको रेड समझ में आ गया, रेड मतलब कि गवर्नमेंट एजेंसी के सीक्रेट इंफॉर्मेशन या सेंसिटिव इंफॉर्मेशन के बेसिस पर जो रिलेट करते हैं वो। अब बात आती है किसकी, अब बात आती है ब्लू हैट की, तो उसके बारे में भी देख लेते हैं कि ब्लू कलर जो है वो किससे रिलेटेड या किस तरीके की चीज़ें। तो यहाँ पर बोल रहा है कि ब्लू हैट hacker उन hacker को बोला जाता है जो सिस्टम के कमजोरी या लूप होल को ढूंढता है और जिसके द्वारा उस सिस्टम को हैक किया जाता है। यह hacker उन कमजोरियों को सिस्टम के ऑनर को बताता है जिसके बदले उसे अच्छे खासे पैसे दिए जाते हैं और इस तरीके के hacker आमतौर पर किसी एक कंपनी के लिए काम नहीं करते। सामान्य तौर पर इसकी जो क्वालिटी दिखाई दे रही है ना, वो थोड़ी सी व्हाइट हैट hacker जैसी दिख रही है। बस फर्क क्या है कि व्हाइट हैट hacker जो है वो रजिस्टर्ड है। अब यहाँ पर फर्क क्या समझ में आ रहा है कि भाई हमने डेटा को इसलिए हैक किया है ताकि हमारा ऑब्जेक्टिव ये नहीं था कि हम आपके डेटा को चुरा कर और चीज़ों को क्या करें, हम मिसयूज़ करें, बल्कि हमारा ऑब्जेक्टिव ये था कि हम देख रहे थे कि आपका जो साइट है, आपका जो डेटाबेस है वो कितना मजबूत है, आपका जो सिक्योरिटी सिस्टम है वो कितना मजबूत है, और हमने ये देखा कि आपका सिक्योरिटी सिस्टम में इस इस प्रकार की कमी है। तो जो ब्लू हैट hacker या इस प्रकार के जो hacker है उन्होंने क्या किया, आपके सिस्टम को हैक किया और सिस्टम को हैक करने के बाद में ये पूरी इंफॉर्मेशन किसको दे दी, उसी कंपनी को दे दी। अब कंपनी को ये बोला कि भाई आप क्या करो, आप इस कमियों को, इन लूप होल को आप दूर कर लो, अदरवाइज फ्यूचर में और दूसरे भी जो दो hacker हैं वो आपकी इस कमियों का फायदा उठा सकते हैं। अब इसके बदले कंपनी के लिए तो ये बेनिफिशियल था ना, तो इसके बदले कंपनी ने क्या किया, कंपनी ने उनको अच्छा खासा पे जो है वो कर दिया। तो यहाँ पर सिचुएशन जो है वो किस प्रकार से दिख रही है कि आप hacking इसलिए कर रहे हो ताकि अगर आपको लूप होल मिलता है तो आप कंपनी को बता दे, तो उसके बदले कंपनी आपको अच्छी खासी मोटी रकम देती है, राइट। ये केस रियल में अगर आप देखेंगे तो अभी चार पाँच महीने पहले की एक न्यूज़ है कि बिहार के एक स्टूडेंट ने क्या किया था, किसी फॉरेन साइट पर फॉरेन कंपनी के डेटाबेस को हैक कर लिया था और हैक करने के बाद में उसने फिर ये बताया कि आपके सिस्टम पर ये कमी है, और बाद में कंपनी ने उसको पे तो किया ही और बाद में उसको हायर भी कर लिया और उसने बोला कि ठीक है भाई, आप जैसे लोगों की हमको ज़रूरत है, hacking वैकिंग कर रहे हो बढ़िया है, आओ हमारे कंपनी में जुड़ जाओ, हम बताते हैं आपको करना क्या। तो ये क्या होता है ना, ये एक चीज़ें जो हैं वो अच्छी खासी हैं और यहाँ पर जो hacking हुई वो एथिकल फॉर्म में हुई है। यहाँ पर ये नहीं बोल सकते कि नहीं ऑब्जेक्टिव आपका मैलिशियस था, द्वेषपूर्ण था, इसलिए आपने hacking की है। तो इस तरीके की चीज़ें यहाँ नहीं होती, तो इसको बोल देते हैं ब्लू हैट hacker. क्या आपने hacking कर लिया, कंपनी को बता दिया, कंपनी ने आपको पे कर दिया, अब बोले कि ये नहीं करेंगे, ठीक है, यहाँ पर चीज़ें इस तरीके से नहीं होंगी कि आप हमको आ, मतलब हम आपको पे तो कर रहे हैं, आओ आप नौकरी कर लो। तो यहाँ पर चीज़ें इस तरीके से जनरली कम देखी जाएगी कि किसी एक इंस्टीट्यूशन के साथ में रहकर आप ये चीज़ें करो तो सामान्य तौर पर ऐसा कम दिखेगा। तो जो बिहार वाला केस था वो सामान्य तौर पर वाइट हैट hacker का था। यहाँ पर आपको चीज़ें जो हैं वो काम वैसा ही दिख रहा है, बस ये है इनको पसंद है फ्रीलांसिंग, है ना। तो यहाँ पर चीज़ें जो है वो किस प्रकार से होंगी, ये फ्रीलांसिंग के फॉर्म पर करेंगे। नेक्स्ट अगर मैं बात करता हूँ तो आती है स्क्रिप्ट किडी, नाम ही है किडीज, ठीक है, किड से बना किडी। तो यहाँ पर देखिए दो चीज़ें हैं, एक है स्क्रिप्ट एक है किड।
तो किड मतलब क्या है, बच्चा, ठीक। और स्क्रिप्ट मतलब कि हाँ एक चीज़ें जो है, प्रोग्राम जो है वो बता दिया कि इसके जरिए आप ये चीज़ें कर सकते हो, उसकी पूरी स्क्रिप्ट है। तो यहाँ पर कुछ hacker ऐसे होते हैं, जैसे मान लीजिए कि नॉन स्किल्ड है ना, नए नए आए हैं और बोले कि यार हम तो मस्त hacking करेंगे, ये करेंगे, लेकिन करें कैसे? तो वो hacker क्या करते हैं, वो ऐसे hacker की स्क्रिप्ट को चुराते हैं जो पहले से स्किल्ड हैं, जो पहले से इस इंटरनेट, इस hacking की दुनिया में आगे बढ़ चुके हैं। तो वो वैसे कुशल या वैसे स्किल्ड पर्सन की स्क्रिप्ट को वहाँ से चुराते हैं और उस स्क्रिप्ट का यूज करके फिर वो क्या करते हैं, hacking करते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या बोल रहे हैं, script kiddie is a non skilled person, खुद में कोई स्किल्ड नहीं है। It execute the hacking incident by using tools, scripts made by other expert hackers, ठीक है। तो आपको बस इतना ही याद रखना है कि भाई जो नए नए हैं, अभी बोलते हैं कि भाई ये चीज़ें सीखे कहाँ से हो, तो कोई छोटा बच्चा होता है घर में तो हम उसको बोलते हैं कि भाई ये इतनी शैतानी तुमने कहाँ से सीख ली है और इस तरीके की चीज़ें तुम्हारे दिमाग में आई कहाँ से, तो वो बोलता है कि हाँ हमने इन व्यक्ति से सीखी है। तो जो उस फील्ड में एक्सपर्ट है, उस शैतानी करने के लिए, उस काम को करने के लिए एक्सपर्ट है, तो ये छोटा बच्चा जो है ये क्या है, किड है ना, और वो उसके बताए हुए रास्ते पर, उसके बताए हुए चीज़ों को स्क्रिप्ट के आधार पर कि उसने भी इस प्रकार की चीज़ें की थी, उसकी स्क्रिप्ट के बेसिस पर अब वो वही काम कर रहा है। तो यहाँ पर भी सेम वैसी सिचुएशन है कि एक छोटा बच्चा है जो क्या कर रहा है, जो पहले से कोई एक एक्सपर्ट है जिसने कुछ स्क्रिप्ट या प्रोग्राम को यूज करके और डेटा को हैक किया था, तो ये क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि भाई हम भी इसी का यूज कर लेते, काम करते, इन्हीं का जो टूल्स था, इन्हीं का जो स्क्रिप्ट था, उसी का यूज करके और फिर हम hacking करते हैं। तो यहाँ पर ये चीज़ें देखने को मिलती है, इसको बोल देते हैं स्क्रिप्ट किडी। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो आता है इलीट hacker. इलीट hacker को कैसे डिफाइन करेंगे, तो आप देखिए इलीट hacker वे hacker होते हैं जिनके पास hacking का असाधारण कौशल होता है, इनके पास hacking का भरपूर ज्ञान है, अपने काम में माहिर खिलाड़ी होते हैं, भाई एकदम एक्सपर्ट हैं, ठीक है, टॉप लेवल पे बैठे हुए हैं, सब कुछ मतलब जान वान के सब कुछ करके एकदम एक्सपर्ट बन चुके हैं इस फील्ड के, और फिर आराम से वो अपने आधार पर काम कर रहे हैं। तो जो इस फील्ड के एकदम पुराने जो प्रोग्रामर हैं या इस फील्ड में बहुत नॉलेज रखते हैं और वो अपने नॉलेज के बेसिस पर क्या करते हैं, hacking करते हैं। मतलब इस फील्ड में जो hacker के सीनियर hacker हैं उनको आप बोल दीजिए कि ये इलीट hacker है, राइट। तो यहाँ पर इलीट hacker उनको बोला जा रहा है जो इस पर्टिकुलर फील्ड में एक्सपर्ट हैं और इस hacking की दुनिया में स्थान उनका सबसे टॉप पर है और उनका नॉलेज जो है वो सबसे टॉप पर है। उन hacker को हम क्या बोलते हैं, हम बोलते हैं कि ये इलीट hacker है, राइट। तो ये याद रखेंगे। नेक्स्ट अगर हम देखें तो आता है नियोफाइट। नियोफाइट कौन है? तो नियोफाइट वो होते हैं जो hacking की दुनिया में नए होते हैं और टेक्निक के बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं होता है।
नया नया आया है, ठीक है, कि हम भाई दो चार लाइनें सीख कर और आ गए और बोले कि हाँ अब हम hacking करेंगे, लेकिन उन्होंने सिर्फ उतना ही देखा है ना, उनको ये लग रहा है कि एक बंद कमरे में हमने जो अलग अलग जगहों से हमने यूट्यूब से अलग अलग प्रकार से जो चीज़ें सीखी हैं, सिर्फ उतनी ही चीज़ें जो हैं वो ही ज़रूरी हैं। तो जब वो hacking करने जाते हैं तो उस hacking की दुनिया में वो क्या होते हैं, नए प्लेयर होते हैं, राइट। तो यहाँ पर चीज़ें जो हैं वो किस तरीके से दिखती है, यहाँ पर चीज़ें जो हैं वो इस तरीके से कि hacking की दुनिया में, hacking की जो भी वर्ल्ड है वहाँ पर आप ना एक नए नए खिलाड़ी हो और आप आए हो और आपके उन्हीं नए आधार पर आप चीज़ों को करने की कोशिश कर रहे हो और आपको लग रहा है कि हाँ ये बहुत बेहतर है, हम जो चीज़ें कर रहे हैं वो बहुत बेहतर है और आपको बाकी चीज़ों के बारे में अभी जानकारी नहीं है। हम वहाँ पर बोल देते हैं नियोफाइट। hacking में जो बोलते हैं न्यू कमर्स है, ठीक है, कोई नया नया आया है, बोले ठीक है दो चार दिन की बात है कर लेने दो, ठीक है, इसका भी शौक जो है वो पूरा हो जाए। तो इस तरीके की चीज़ें जो है वो देखने को, इनको हम बोल देते हैं कि ये नियोफाइट है, राइट। नेक्स्ट अगर हम देखें तो यहाँ पर बोलता है हैक्टिविस्ट। हैक्टिविस्ट जो है वो कहीं ना कहीं रेड हैट hacker, जैसे मैंने आपको बताया ना, तो रेड हैट hacker क्या कर रहा है, गवर्नमेंट एजेंसीज वाली कंडीशन है, तो वो ऐसे सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को हैक करने की कोशिश कर रहे हैं जिससे काफ़ी बड़ा नुकसान हो सकता है। वैसे ही हैक्टिविस्ट होते हैं। हैक्टिविस्ट जैसी नाम से आपको आइडिया लग रहा है कि यार हैक्टिविस्ट, तो यहाँ पर चीजें जो है वो किस तरीके से दिखेगी वो आप देखिए। Those hacker are called hacktivists, those who do hacking to send social, religious and political. तीन चीजें याद रखनी है आपको, एक सामाजिक, एक आपको धार्मिक याद रखना है और एक आपको राजनीतिक याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर चीजें जो है, कभी-कभी ऐसी चीजें देखने को मिलती है कि एक साइट जो है वो हैक हो गई और हैक होने के बाद में फिर चीजें किस प्रकार से देखने को मिल रही है कि वहाँ पर एक मैसेज जो है वो या तो रिलीजियस मैसेज स्प्रेड हो रहा है, या वहाँ पर पॉलिटिकल मैसेज स्प्रेड हो रहा है, या वहाँ पर सोशल मैसेज को ट्रांसमिट किया जा रहा है। तो किसी भी साइट को हैक करके ये वहाँ पर रिलीजियस, सोशल और पॉलिटिकल मैसेज जो है उनको ट्रांसमिट किया जाए तो वहाँ पर अगर हम देखें तो चीज़ें किस प्रकार से आ, हम बोलते हैं कि वहाँ पर इस प्रकार के जो hacker होते हैं वो एक्टिविस्ट कहलाते हैं। और ऐसे hacker आमतौर पर वेबसाइट को हाईजैक या वेबसाइट पर संदेश छोड़ने के लिए जाने जाते हैं कि आपने वेबसाइट को ही हाईजैक कर लिया और आप अपने आधार पर मैसेज जो है वो सेंड कर रहे हैं। तो इनको हम क्या बोलते हैं, इनको हम बोलते हैं कि ये हैक्टिविस्ट हैं, राइट। तो ये अलग अलग एक छोटा सा टॉपिक था जो hacker वाला था, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी है और आपने डिफरेंट डिफरेंट टाइप के hacker जो हैं वो देखे हैं, राइट। आई होप को आपको आपको इतनी चीज़ें, इतना hacker से संबंधित, hacking से संबंधित चीज़ें जो है वो समझ में आ गई होंगी। अब अगर मैं बात करूं सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल तीन ब्रांचेस की, ठीक, तो वहां पर एईसी जो है वो आपके लिए एक प्रहार बैच लेकर आया है। उस प्रहार बैच में आपको ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही मोड पर क्लासेस जो हैं वो अवेलेबल हैं। अगर आप चाहते हैं ऑनलाइन तो आपको ऑनलाइन क्लासेस अवेलेबल होंगी, और अगर आप ऑफलाइन में कंफर्टेबल हैं तो आप ऑफलाइन भी ज्वाइन कर सकते हैं।
अगर आप अपनी पढ़ाई को, अपनी तैयारी को और ज़्यादा शार्प करना चाहते हैं और ज़्यादा बेहतर करना चाहते हैं तो उसको टेस्ट करिए। टेस्ट करने के लिए एईसी जो है वो टेस्ट सीरीज़ आपके लिए लेकर आया है, जो आपको subject wise, chapter wise, PYQs वगैरह जो चीज़ें हैं वो इसमें देखने को मिलेंगी। तो यूज़ करें, चीज़ों को बेहतर करें और सिलेक्शन लें, पढ़ाई करते रहें, ठीक है। आज के लिए इतना काफ़ी है, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे तो आगे किसी और टॉपिक पर चर्चा करेंगे, ठीक है। पढ़ाई करते रहें, आपको खुश रहें। Thank you so much.